हेलो बच्चों, आज हम रिवाइज करने वाले हैं कि Word Problems कैसे करते हैं। आप लोग प्लीज़ ये वीडियो लास्ट तक देखना, तभी आपको समझ आएगा कि Word Problems हम आसानी से कैसे कर सकते हैं। ओके, तो कोई भी वर्ड प्रॉब्लम करने के लिए हमारे पास चार स्टेप होता है। पहला स्टेप होता है रीड द प्रॉब्लम, यानी कि सवाल को पढ़ो। हमारे पास जो भी वर्ड प्रॉब्लम है हम उसको पहले पढ़ेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। हमारा सेकंड स्टेप है आइडेंटिफाई मैजिक वर्ड्स। हमें सवाल में से मैजिक वर्ड्स ढूंढ के निकालने हैं। मैजिक वर्ड्स यानी कि वो वर्ड्स जिनसे हमें पता चलता है कि हमें उस क्वेश्चन में क्या करना है, एडिशन करना है या सब्ट्रैक्शन करना है या मल्टीप्लिकेशन करना है या डिवीजन करना है। मैजिक वर्ड की सहायता से आप वो पता लगा सकते हो। ओके, हमारा थर्ड स्टेप है राइट डाउन इम्पॉर्टेंट नंबर्स, यानी कि जो इम्पॉर्टेंट नंबर्स हैं, ज़रूरी नंबर्स हैं, उसको हम लिखेंगे। उसके बाद हमारा फोर्थ स्टेप है फाइंड आउट द आंसर। हम आंसर निकालेंगे। याद रखना, अगर आप ज़रूरी नंबर को कॉपी में नहीं लिखोगे तो आपका आंसर गलत आ सकता है। चलो अभी देखते हैं कि एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन के मैजिक वर्ड्स क्या-क्या होते हैं। चलो पहले देखते हैं एडिशन के मैजिक वर्ड्स। एडिशन के मैजिक वर्ड्स हैं more, together, in all, total, sum. यानी कि इनमें से कोई भी वर्ड अगर आपको क्वेश्चन में दिखे तो आपको पता चल जाएगा कि उस क्वेश्चन में आपको एडिशन करना है। नेक्स्ट, सब्ट्रैक्शन। सब्ट्रैक्शन के मैजिक वर्ड्स हैं left, remain, take away, less than, more than, minus. ये हैं सब्ट्रैक्शन के मैजिक वर्ड्स। इनमें से कोई भी वर्ड अगर आपको सवाल में दिखे तो आपको पता चल जाएगा कि आपको सब्ट्रैक्शन करना है। नेक्स्ट, डिवीजन। डिवीजन के मैजिक वर्ड्स हैं divide, share, each, every, parts, equally. ये हैं डिवीजन के मैजिक वर्ड्स। और फाइनली मल्टीप्लिकेशन के मैजिक वर्ड्स हैं multiply, each, every, times, double, twice. <clears throat> ये है हर एक चीज का मैजिक वर्ड। इनसे आपको पता लगेगा कि क्वेश्चन में आपको क्या करना है। लेकिन कभी-कभी क्वेश्चंस में मैजिक वर्ड आपको नहीं मिलेगा, तब आपको खुद सोचना होगा कि उस क्वेश्चन में आपको क्या करना है। ओके, चलो हम अभी एक चीज रिवाइज करते हैं कि मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन होता क्या है। मल्टीप्लिकेशन is repeated addition, यानी कि मल्टीप्लिकेशन बार बार एडिशन करने को बोलते हैं। रिपीटेड एडिशन यानी कि बार बार ऐड करना, उसी को मल्टीप्लिकेशन बोलते हैं। जैसे कि <clears throat> अगर आपके पास ये क्वेश्चन है four plus four plus four plus four plus four plus four, इसमें आप देख रहे हो कि सेम नंबर को बार बार ऐड किया जा रहा है, फोर को बहुत बार ऐड किया जा रहा है, तो हम इसके जगह मल्टीप्लिकेशन यूज कर सकते हैं इसका आंसर निकालने के लिए। अगर हम एडिशन करने जाएँगे तो हमें बहुत टाइम लगेगा और टाइम वेस्ट होगा, तो हम उसके जगह मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं। यहाँ गौर से देखो, फोर को ही बार बार ऐड किया जा रहा है और फोर को छह बार ऐड किया जा रहा है, one two three four five six. इसका मतलब है फोर रिपीट हो रहा है six times, four six times. तो हम लिख सकते हैं फोर इंटू सिक्स, यानी कि फोर सिक्स टाइम्स, फोर छह बार। इसका आंसर आएगा ट्वेंटी फोर और इसका आंसर भी आएगा ट्वेंटी फोर, क्योंकि दोनों का मतलब सेम है। <clears throat> वैसे ही डिवीजन is repeated subtraction, यानी कि डिवीजन का मतलब होता है बार बार सब्ट्रैक्ट करना। डिवीजन मल्टीप्लिकेशन का उल्टा होता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल मान लो आपके पास एक क्वेश्चन है थर्टी डिवाइडेड बाई टेन। चलो अभी देखते हैं कि सब्ट्रैक्शन की मदद से हम ये कैसे कर सकते हैं। थर्टी डिवाइडेड बाई टेन का मतलब है थर्टी को हमें टेन पार्ट्स में डिवाइड करना है, टेन पार्ट्स में डिवाइड करना है, यानी कि हर हिस्से में टेन टेन जाएगा। तो ये देखो मैंने सब्ट्रैक्शन की मदद से कैसे किया है। थर्टी माइनस टेन हमारे पास आया ट्वेंटी, फिर से उस ट्वेंटी को टेन से माइनस किया, फिर से आया टेन, और उस लास्ट टेन को फिर से टेन से माइनस किया तो लास्ट में आया जीरो। इसका मतलब है कि मैं, मैंने, मैंने थर्टी को बार बार टेन से माइनस किया है जब तक मुझे जीरो ना मिले, जब तक मुझे जीरो ना मिले। अभी मैं देखूँगा कि मुझे कितने बार सब्ट्रैक्शन करना पड़ा, वन टू और थ्री। मुझे तीन बार सब्ट्रैक्शन करने, करना पड़ा और तीन बार सब्ट्रैक्शन करने के बाद मेरे पास लास्ट में जीरो आया, यानी कि मेरे पास जीरो बचा, कुछ नहीं बचा, जीरो बचा।
तो इसको हम लिख सकते हैं कि क्वोशेंट है थ्री, रिमाइंडर है ज़ीरो। क्वोशेंट यानी कि जो आंसर आया है, यानी कि जो भाग बने हैं, आप थर्टी को अगर दस दस के भाग बनाओगे तो तीन भाग बनेगा, तीन भाग बनेगा, थ्री पार्ट्स बनेगा और हर हिस्से में दस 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 आएगा। और रिमाइंडर हो गया ज़ीरो। रिमाइंडर मतलब क्या बचा है, ज़ीरो बचा है, कुछ नहीं बचा है, तो रिमाइंडर होगा ज़ीरो। चलो एक बार डिवीजन में क्वोशेंट और रिमाइंडर क्या होता है वो हम रिवाइज करते हैं। चलो अभी ये क्वेश्चन करते हैं, सिक्सटी डिवाइडेड बाई थ्री, यानी कि सिक्सटी को तीन भागों में बांटना है। तो इसका आंसर सिंपल है, three twenties are sixty, three twenties are sixty, यानी कि और नीचे बचेगा ज़ीरो, क्योंकि सिक्सटी माइनस सिक्सटी ज़ीरो होगा। इसका मतलब है अगर आप सिक्सटी को तीन भागों में बांटोगे तो हर एक हिस्से में ट्वेंटी आएगा, हर एक हिस्से में ट्वेंटी आएगा और लास्ट में क्या बचेगा, ज़ीरो, लास्ट में बचेगा ज़ीरो। तो ये जो ऊपर में आता है इसको हम बोलते हैं क्वोशेंट, इसको बोलते हैं क्वोशेंट। मैंने सिर्फ अभी क्यू लिख के छोड़ दिया है, इसको बोलते हैं क्वोशेंट, ये जो हमने देखा था क्वोशेंट। और नीचे जो रह जाता है उसको बोलते हैं रिमाइंडर, उसको बोलते हैं रिमाइंडर, यानी कि जो बच गया। रिमाइंडर मतलब बच जाना, तो आर से मैं लिख रहा हूं इसको। अगर आपको ये रिपीटेड एडिशन, रिपीटेड सब्ट्रैक्शन से मैं दिखाऊंगा तो देखो मैं कैसे कर रहा हूँ। सिक्सटी को टी थ्री से डिवाइड करना है, तो चलो इसको बार बार थ्री से ही सब्ट्रैक्ट करते हैं। सिक्सटी माइनस थ्री आपके पास आएगा फिफ्टी सेवन। फिर चलो फिफ्टी सेवन को थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं, fifty seven minus three, fifty four, fifty four minus three, fifty one. तो अगर आप ऐसे माइनस थ्री माइनस थ्री करते जाओगे तो लास्ट में आपको ज़ीरो मिलेगा, लास्ट में आपको ज़ीरो मिलेगा।
और तब आप जब देखोगे कि आपने माइनस कितने बार किया है, यानी कि माइनस थ्री आपने कितने बार किया है तो उसका टोटल आएगा ट्वेंटी, यानी कि बीस बार आपको माइनस थ्री करना होगा, तभी जाके आपको ज़ीरो मिलेगा। तो इससे हमें पता चलता है कि अगर मुझे बीस बार माइनस थ्री कर, करना पड़ रहा है तो बीस मेरा क्वोशेंट होगा, ट्वेंटी मेरा क्वोशेंट होगा, और लास्ट में क्योंकि ज़ीरो बचा है तो ज़ीरो होगा रिमाइंडर। तो ये सारी चीज़ आपको फिर से रिवाइज करनी होगी, तभी आप Word Problems कर सकते हो। कोई भी क्वेश्चन में मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन के अगर आपको पता नहीं चल रहा है कि आपको उसमें क्या करना है, मल्टीप्लिकेशन करना है या डिवीजन करना है, तो प्लीज़ आप लोग सोचना कि उस क्वेश्चन में आपको रिपीटेड एडिशन करना होगा या रिपीटेड सब्ट्रैक्शन करना होगा। अगर वो आपने पता लगा लिया तो आपको मालूम चल जाएगा कि आपको मल्टीप्लिकेशन करना है या डिवीजन करना है।